हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी को जुरूर बजाएए, जिससे हमारे आने वाली नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए होम नमस्षिवाय भक्तों, आज हम ऐसी कथा सुनेंगे जिसमें भगवान सीव ने ब्रह्मा जी का सीज कार्ट डाला था हिंदु धर्में भगवान सीव के अवतारों को लेकर काफी चर्चक रही है कि इन्होंने कौन सा अवतार कब लिया और क्यों लिया इसके हर अवतार के पीछे कोई न कोई कारण रहा है आज हम आपको शंकर जी के अवतार से जुड़ी एक ऐसी पौरानिक कथा के बारे में बताने जा रहे हैं जिसमें भगवान बारा साल तक प्रमा के कटे सिर को हाथ में लेकर घूमते रहे तो आईए जानते हैं इसके पीछे की कथा के बारे में जिसके बारे में बहुत ही कम लोगों ने सुना है सास्त्रों में वर्णित एक पौरानिक कथा के अंसार जब देवी सती के रूप में माता पार्विती ने अपना देह त्यागा था तब क्रोध में आकर शिव जी ने अपने सिर का एक बाल तोड़ा जिसमें से वीर भद्र और काली की उत्पत्ती हुई कहते हैं वीर भद्र शिव का सबसे खौफनाक और भैभित कर देने वाला सोरूप था लाल आखें और काले सोरूप वाले वीर भद्र के गले में इंसानी खोपडियों वाली माला थी राजा धक्ष की वज़े से ही यग में देवी सती ने अपने प्राण त्याग दिये थे और इसी वज़े से वीर भद्र ने राजा धक्ष का सीज काट डाला था एक बार भगवान विश्णू और ब्रह्मा के बीच बरिष्टा को लेकर विवाद चल रहा था तब भगवान शिव ने उनके परिक्षा लेने की ठानी लेकिन जब इस परिक्षा में ब्रह्मा ने जूट का सहारा लिया तब भगवान क्रोधित होकर भैरव अवतार लेकर ब्रह्मा का पाँचवा सीर काट डाला लेकिन ऐसा करशिव के सिर पर ब्रह्म हत्या का पाप लग गया और जिसके पस्चताब करने के लिए शिव ने करीब बारा सालों तक ब्रह्मा का कटा सिर थाम कर भीक मांग कर जीवन वेतीत किया ऐसा माना जाता है कि इसी स्वरूप में शिव सवी सकती पीठो की रखवाली करते थे सागर मंथन के दोरान जब शिव ने शीर सागर से निकला विश का प्याला पी लिया था जब विश के प्रभाव के कारण उनका गला जलने लगा ऐसे में शिव के भीतर से एक विश पुरुष ने जन्म लिया और शिव ने उसे वर्दान दिया कि वे द्रोंड के पुत्र के रूप में धर्ती पर अवतार लेकर अशक्त छत्रियों की हत्या करें कहते हैं कि असवस्त्वमा शिव के इसी रूप का नाम है पौरानिक मानता अंसर Meinung, शिवन जी ने ब्रह्मान्द में अंशाषन बनाये रखने के लिए दुर्वासा के रोप में अफताल लिया था भगवान विश्णु ने धर्ती पर भगवान राम के रूप में अवतार लिया और इनकी सेवा करने के लिए उन्होंने खुद हनुमान के रूप में अवतार लिया था अगर आपको एक अथा पसंद आयो तो कमेंट में ओमने शुआ वश लिखे